नमस्कार भाइयों, tech Kisan farming Rathore channel में आप सभी का स्वागत है। भाइयों, वीडियो शुरू करने से पहले भाइयों से एक रिक्वेस्ट है, भाइयों चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अपने चैनल पर हम नए जो वैरायटी आ रही हैं इनके बारे में बहुत अच्छी अच्छी जानकारी किसान भाइयों को देंगे। भला एकदम साफ स्वच्छ जानकारी देंगे, बिल्कुल अच्छा है अच्छा दिखाऊंगे, ख़राब है ख़राब दिखाऊंगे। तो अब हम अमरोहा डिस्ट्रिक्ट में हैं आज अपने सुविंदर भाई के पास। तो अब हम इनके दूसरे प्लॉट पर आ गए हैं। तो भाई ने वैरायटी लगा रखी है चौदह दो सौ एक। तो भाई से एक बार इसकी सारी जानकारी लेंगे। और ये शायद कुछ कटिंग भी बीज में भी गया है, तो भाई से पूरी जानकारी लेंगे। भाई के पास लेकर चलता हूँ आपको। भैया नमस्कार।
नमस्ते।
अच्छा भैया एक बार अपना परिचय।
मेरा नाम सोविंदर सिंह सन ऑफ छत्रपाल सिंह, ग्राम चौखट, तहसील धनौरा, जिला अमरोहा।
जी। तो भैया ये कौन सी वैरायटी है आपकी?
ये colk 14201।
अच्छा, तो ये आपने कब लगाई थी?
ये मेरी पहली नवंबर की बुआई है।
अच्छा, पहली नंबर की बुआई है, तो डायरेक्ट सोविंग होगी।
जी। हाँ, डायरेक्ट
हाँ, तो डिस्टेंस कितनी है जी?
डिस्टेंस इसकी वही है पाँच फीट।
अच्छा, वो आपका तो सब वो पाँच फुट पे है।
हाँ, सारा ट्रेंच का करना है मेरा।
हाँ, सारा ट्रेंच करना सब पाँच फुट पे ही।
जी जी।
तो सिंगल बड?
हाँ हाँ, ये सिंगल बर्ड है मेरा,
बड से बड गैप कितना जी?
लगभग एक से डेढ़ फीट।
आ, एक से डेढ़ फीट।
जी।
अच्छा अच्छा भैया सुविंदर भाई एक चीज़ और बताओ, ये आपको बीज कहाँ से प्रोवाइड हुआ था?
ये बीज हमारे मिल ने ही हमें प्रोवाइड कराया था, एक एक दो दो कुंटल गन्ना।
अच्छा, आपका मिल वैसे शुगर मिल कौन सा है जी?
वेब शुगर इंडस्ट्री मंडी धनौरा।
अच्छा, वेव्स।
हाँ
तो मैं देख रहा हूँ जैसे आपने कुछ शायद बीज में कटवाया है, तो इसके बारे में अब बाद में डिटेल लूँगा।
जी हाँ, ये हमारे
एक बार आप जैसे देख रहे भाई, कुछ भाई नू कम है कि चौदह दो सौ एक की हाइट कम है, तो दिखा देता हूँ भाइयों, ठीक ठाक भाई हाइट काफ़ी ले रहा है, ये देखो।
काफ़ी हाइट है, काफ़ी हाइट।
और भाई अभी एक खुड़ ये भी साइड में बच रहा है, और ये भी खड़ा है ऐसे भी, ये देखो वहाँ तक खड़ा है। अच्छा भाई से एक जानकारी लूँगा, तो कितने क्षेत्रफल में है भैया ये?
ये मेरे पास तीन तीन बीघे गन्ना है।
अच्छा, तीन बीघे गन्ना है आपके पास ये।
जी जी।
तो एक बार प्लीज़ किसान भाइयों के लिए शुरू शुरुआत में आपने क्या डोज दी, इसमें क्या क्या प्रक्रिया करी, उसकी थोड़ी जानकारी दे दो आप।
डोज हमारी वही है, एनपीके, कैलबोर और लिसेंटा।
अच्छा, जो चला आ रहा सिस्टम आपका, मतलब कंची पर लिसेंटा की स्प्रे बुआई पे, और बाकी वो है ही।
हाँ, यही हमारे यहाँ डोज है। जी। एनपीके और कैलबोर।
अच्छा, एक चीज़ और बताओ, बाद में इसमें आपने कोई इंसेक्टिसाइड यूज़ करा था?
इसमें वही करा है, एनपीके उन्नीस उन्नीस किया था और रॉकेट और क्लोरो।
आ, वो नीचे ज़मीन में फटेरा या कोरोजन कुछ कि?
नहीं, इसमें मैंने डाला था वो इसकी बायर वालों की एक नई आई है वाइगो।
हाँ, इस साल नहीं सुना, हाँ, वो सेम साल्ट है वो।
हाँ तो हाँ, उसमें सेम है, तो उसी का मैंने स्प्रे किया था।
हाँ हाँ जी।
ड्रेंच, हाँ, ड्रेंचिंग की थी इसकी।
अच्छा, उसका स्प्रे करा था आपने।
अच्छा जैसे हमने भी काफ़ी सुना उनको भाई कुछ भाई कहते हैं उनको भाई इसकी हाइट ज़्यादा नहीं है। ये तो हाइट ठीक ठाक ले रहा आज।
नहीं, हाइट काफ़ी अच्छी है और हमारे यहाँ की तो ज़मीन बहुत सोई रेतीली ज़मीन है हमारे यहाँ।
हाँ वो रेतीली ज़मीन है काफ़ी आपकी।
हाँ बिल्कुल जी।
फिर भी देखो उस हिसाब से बहुत अच्छी हाइट ले रहा बहुत ज़बरदस्त बहुत साफ़ सुथरा गन्ना खड़ा। अच्छा आ, कोई बीमारी कोई खास?
नहीं बीमारी कोई नहीं है इसमें।
कोई बीमारी नहीं है।
फिर अभी तक तो है नहीं कोई।
अच्छा कोई नहीं है अब तक।
नहीं फ़िलहाल तो कोई नहीं।
हाँ कोई मतलब एकदम बढ़िया चल रहा। देखो ऐसा देखने में कहीं नहीं लग रहा।
हाँ।
भाई दिखा देता हूँ किसान भाइयों आपको सभी को।
साफ़ गन्ना है।
ये देख लो कहीं आपको कहीं कोई खास बीमारी ऐसी दिखाई नहीं देगी। कोई मतलब इंटरनोड बोरर टॉप बोरर वैसा कोई कुछ नहीं है ना?
नहीं नहीं बिल्कुल साफ़ गन्ना ये आपके सामने है अच्छा साइज़ है गन्ने का बिल्कुल।
हाँ। हाँ साफ़ सुथरा करना एकदम। देख लो भाइयों किसान और कर देता हूँ एक बार जूम करके आपको वैरायटी की। ये देखो।
इसकी पहचान ये है जैसे ये इसका आँख है तो आँख के साइडों में पर हो पंख होते हैं।
जी। हाँ जी। हाँ मतलब वो एक तरह से कहते हो कछुआ टाइप सा।
कछुआ टाइप से हाँ।
हाँ ये देखो जैसे ये भी है ना ये पर टाइप है ये हाँ जी।
ये पर होते हैं इसमें ऊपर।
एक बात है भैया गन्ना बड़ा शानदार खड़ा आपका।
जी
बहुत बढ़िया लगा खड़ा है एकदम।
तो आप नहीं जी।
जवाब नहीं है बिल्कुल शानदार गन्ना है एकदम। अच्छा अच्छा भैया एक चीज़ बताओ सुविंदर भाई तो जैसे ये बीज में गया है तो बीज में आपने कैसे कटवाया है भैया
और गन्ना है गोड़ा नहीं? जी। जी। ये हमारा मिल के द्वारा जा रहा है गन्ना। हमारे मिल का जो रेट है वो छः सौ रुपये कुंटल किसान देगा जिसके खेत में से गन्ना कटेगा उसके किसान को।
अच्छा अच्छा मतलब मील के थ्रू जा रहा है।
हाँ। हाँ मिल के थ्रू जा रहा है हमारा गन्ना।
हाँ मतलब मील क्षेत्र में जो भी जाएगा वो छः सौ रुपये कुंटल जाएगा।
हाँ छः सौ रुपये कुंटल जाएगा मिल क्षेत्र में।
अच्छा एक बात बताओ सविंदर भाई <laughs> मतलब जैसे इन नई वैरायटी के पीछे हाई तोबा चल रही है भाई बड़ में बिक रहे हैं ये हैं?
जी। हाँ। जी जी जी।
तो फिर आपने मतलब कैसे ये तो छः सौ रुपये <laughs> मतलब आप इसके मतलब किसान हित वाली बात है।
नहीं किसान हित भी है और हम हम अपनी शुगर मिल के बहुत पुराने अच्छे किसानों में से गिने जाते हैं तो हम अपनी मिल से बाहर कभी नहीं गए।
जी। हाँ सही बात है जी आपकी।
जी।
हाँ मान ले चलो भाई बड़ों में बेच लेंगे इस साल अपनी रेपुटेशन तो डाउन हो जाएगी हैं?
नहीं हाँ कोई नहीं कोई फ़ायदा नहीं है उसका।
फिर पता नहीं लोग क्या कहने लगा आँखों वाले बताने लगा कोई कुछ वाले बता
हाँ जी जी जी।
<laughs> देखो शर्मदार आदमी के लिए इतनी इतनी बहुत है। देखो आपकी बहुत अच्छी बात है कि मतलब आप भाई शुगर मिल से फिर भी बाहर नहीं गए।
बहुत। नहीं। नहीं नहीं हम बाहर नहीं गए क्योंकि उन्होंने हमें बीज दिया था पिछले साल।
हाँ जी। हाँ उन्होंने बीज दिलवाया था आपको। अच्छा वैसे क्या प्रोसीजर है? जैसे मान लिया अगर कोई किसान भाई आपके मिल क्षेत्र का ले, लेना जावे अब तो क्या उसकी क्या प्रोसीजर है जी?
जी।
कैसे कैसे ले जाएँगे बीज?
वो अपने सुपरवाइज़र से अपना नाम लिखवा देगा फिर उनका वो आ, उनके हाँ वो कॉन्टेक्ट कंडक्ट करके मिल में और फिर हमारे यहाँ से आ गया और बीज लेके जा सकता है।
कोई मिल के थ्रू कॉन्टैक्ट कर लेंगे आपसे। हम्म, हाँ जी। अच्छा अच्छा।
हम्म।
ये सुविधा अपना मिल क्षेत्र के लिए है ही।
जी।
अच्छा जैसे बीज कटा है जी आपका तो आपको कुछ वेट का आइडिया तो होगा ही।
जी।
वेट का हाँ लगभग ये एक एक बीघा के आसपास गन्ना कटा है ये।
जी।
तो इसमें लगभग मेरा पिछहत्तर कुंटल गन्ना चला गया इसका।
पिछहत्तर कुंटल जा लिया।
हाँ मैं अंगोले पत्ते सही।
हाँ वैसे एक चीज़ और है, जैसा आपका नवंबर का फ़र्स्ट वीक में लगा हुआ है, उस टाइम सर्दी आ जा तो उस टाइम तो ये मान लो जमा होकर रुक गया होगा।
जी। सर्दी थी उस टाइम इतना इतना जमा था ये और फिर मैंने बीच में इसमें वो ली थी सरसों।
हाँ। अच्छा सरसों भी ली थी बीच में आपने।
हाँ पीली सरसों।
हाँ तो बस ये मान लो तो उसके बाद ये फरवरी मार्च के बाद ही चला होगा।
इस इसकी ग्रोथ तो ये आप लगाओ पहली मार्च से शुरू हुई है।
हाँ जब सरसों कटी होगी, उसके बाद इसे हवा धूप लगी होगी, जब चला होगा तो उस हिसाब से तो पिछहत्तर कुंटल अब अच्छा एवरेज दिया।
हाँ जब सरसों कट के बस हाँ तभी चला। हाँ बहुत हाँ हाँ बीघा छोटा है।
जैसा आपकी ज़मीन है, आपका बीघा भी छोटा है तो उस, है, उस हिसाब से तो आप बड़ा अच्छा एवरेज दिया जी।
सवा छः एकड़ का हमारा बीघा है यहाँ। वो एक
तो मतलब जो ये किसान भाइयों के लिए एक अच्छा विकल्प है जी, नई वैरायटियों में है, इसे लगाने में कोई दिक्कत नहीं।
जी जी जी। नहीं कोई दिक्कत नहीं बहुत अच्छा गन्ना है
हाँ। अच्छा सोविंदर भाई, एक चीज़ और बताओ।
जी।
भाई, जैसा कुछ और नई वैरायटी आ रही है इस साल, उनका मतलब काफ़ी शोर मच रहा।
जी।
तो इसमें कहीं स्प्राउटिंग, ब्लैक स्मट तो ऐसा कुछ तो दिखाई नहीं दिया?
नहीं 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 इसमें ऐसी कोई अभी वो नहीं है बीमारी ना ना ये आपके सामने है ना कोई इसमें नीचे से जम रहा है ना कुछ है इसमें।
जी। हाँ देखो जैसे काफ़ी मतलब सही सॉलिड गन्ना हो रहा, कहीं से नीचे से कहीं कोई फुटाव नहीं, आँख सही चल रही है बिल्कुल इसकी।
हम्म, हम्म। चाहे आप कहीं भी देख लो यहाँ तक देख लो कहीं भी कोई आँख का फुटाव कुछ नहीं है कुछ नहीं है।
हाँ जी। हाँ कोई आँख का फुटाव नहीं है जी। अच्छा गन्ना बिल्कुल सॉलिड होगा अंदर से, उसमें अंदर कोई सोरी वोरी नहीं होगी, बिल्कुल गैप नहीं होगा नहीं।
गन्ना बिल्कुल ठोस है इसका। नहीं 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 कुछ नहीं बिल्कुल ठोस गन्ना है ये।
हाँ। अच्छा सोविंदर भाई, जैसा आपने ये गन्ना बीज में चला गया, तो हम भी देख रहे कुछ मतलब शायद दस पाँच दिन पहले चला गया होगा, तो ये पंद्रह बीस दिन हो गए।
जी जी। हाँ ये हो गए से पंद्रह बीस दिन हो गए कटे हुए।
तो एक बार आप पेडी दिखा देते हैं, पेडी कैसे फूट रही है इसकी, और बताना मतलब ये कब कब कटा हुआ है।
ये है इसकी पहले और टिल्डिंग भी इसमें अच्छी खासी है कोई वो नहीं है अभी तो।
तो सोविंदर भाई कब कटी है ये?
इसे पंद्रह दिन हो गए कटे हुए।
तो देख लो भाइयों, फुटाव में मतलब पेडी फूटने में कहीं कोई दिक्कत नहीं है, ये देखो सारे में ही।
स्पेस कहीं पे नहीं है कहीं पे भी गायब नहीं हुआ।
हाँ भाई, ये जहाँ जहाँ बड़ लगी हुई थी, वही एक डेढ़ फुट का गैप है, सारे में सब में फुटाव है, सब पेडी फूट का रही है टोटल देखो।
बस सारी। हाँ। नहीं रुक रही। जी यहाँ से सिंगल ये है फुटेगी ये भी चल रहा है ये भी।
हाँ सब बढ़िया आ रही देखो। हाँ ये भी चल रहा है, सारे में फुटाव है, कहीं इसका मतलब फुटाव में कोई पेडी बढ़िया अच्छी हो रही।
सारे में है कोई मिस नहीं है कोई भी।
हम्म।
ये देखो क्या शानदार गन्ना खड़ा है इसका, देखो हाइट बहुत बढ़िया। एक बार सोविंदर भाई को भेज के दिखाते हैं, भैया एक बार साइड में खड़ा होना बिल्कुल। ये देखो जी हाइट दिखा देता हूँ, बढ़िया हाइट आ रही है गन्ने की, बहुत शानदार, बहुत गजब की। अच्छा भैया सोविंदर भाई, एक चीज़ बात है, थोड़ी प्रैक्टिकली बात है, एक बार इसमें बड़ गिन के दिखाओ।
जी। बट इसमें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस
हाँ जी, पच्चीस
छब्बीस।
छब्बीस।
छब्बीस बड़ हैं।
छब्बीस बर्ड है इसे।
अच्छा, तो मेन रीज़न अब हम समझे बड़ों में बिकने का।
जी।
तो अगर एवरेज मान के चले इस गन्ने में वेट कितना होगा जी?
वेट इसमें लगभग होगा दो किलो के आसपास।
हाँ इसको अच्छा वेट देवे।
हाँ अच्छा वेट देता छब्बीस हाँ।
तो दो किलो गन्ने में छब्बीस आँख है जी। मतलब एक किलो गन्ने में <laughs> तेरह आँख।
तेरा तेरा।
तेरह
अगर वैसे अगर एक रुपया बढ़ भी दे तो भी नुकसान नहीं है तो भी डबल कई गुणी आमदनी हो रही।
हाँ। नहीं कुछ नहीं। कई कई हाँ।
अच्छा सरकार की योजना सफल हो रही जी। वो तो दुगनी करने जा रहे थे तो कई गुणी होगी।
दस गुनी हो रही है दस गुनी।
<laughs>
जो बड़ों में बेचेगा उसकी।
हाँ।
और कुछ तो भाई बहुत बहुत महँगा महँगा बेच रहे।
हाँ जी बहुत बहुत महँगा।
ना बुरा मान जाएँगे, ज़्यादा नहीं कहते। <laughs> अच्छा और कोई बात भैया इसकी कोई और खास विशेषता इस वैरायटी की?
ये वही है बस इसकी आप दो तीन बार रेटून आराम से ले सकते हैं जैसा अच्छा इसका वो है गन्ना ठोस है वजनदारा गन्ना है कोई रोग नहीं है इसमें।
अच्छा हाँ इसकी एक सबसे बढ़िया बात हो रहा है जी, इसे बनाने की ज़रूरत नहीं।
हाँ इसे बंधाई की ज़रूरत नहीं है।
हाँ अपना मट्टी चढ़ा दो।
ऐ, ऐसा ही खुला है बिल्कुल खुला।
हाँ देखो कैसे मतलब ठीक ठाक हाइट एकदम बढ़िया शानदार नज़ारा है, सारा गन्ना बढ़िया खड़ा दूर तक।
खुला खड़ा है सारा गन्ना।
देखो जूम करके दिखा देता हूँ और ये देखो तो एकदम कहीं कोई दिक्कत नहीं। यो सबसे बड़ा फ़ायदा है जी इसमें, बनाए के पैसे बचेंगे।
जी बधाई की ज़रूरत नहीं है।
हाँ हर बीमारी कोई खास है नहीं इसमें, मतलब कुल मिला के ये चलने वाली वैरायटी है बढ़िया।
नहीं।
हाँ अच्छा सोविंदर भाई, जैसा आपने कई वैरायटी लगा रखी नई नई भी, ठीक है, काफ़ी वैरायटी है खैर आपके पास तो नई भी हैं कई, तो किसान भाई के लिए क्या सलाह दी आपके?
जी। हाँ। हाँ। मेरी सलाह तो यही है अरुण भाई देखो जैसे कि ये है गन्ना ये नई नई वैरायटी है colk 14201 तेरह दो सौ पैंतीस पंद्रह ज़ीरो तीन।
हाँ जी। हाँ जी।
किसान को सारी बोनी चाहिए थोड़ी थोड़ी एक एक दो दो बीघा जो उनकी ज़मीन सूट करे गन्ने को वो उस वैरायटी को बढ़ाए।
हाँ जी।
ये नहीं कि अकेले तुम तेईस के पीछे हो गए या पैंतीस के पीछे पड़ गए या अकेले चौदह दो सौ एक के पास ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ।
पहले आप ट्राई करो जो आपकी ज़मीन पकड़े उसे चलाओ।
हाँ सही बात है ये वैसे बिल्कुल आपकी है।
जी।
उस
और चौदह दो सौ एक ये वैरायटी अच्छी है मज़बूत गन्ना है इसमें रो, इसमें रोग भी जल्दी नहीं आएगा।
हाँ इसमें रोग भी जल्दी ना, मतलब सॉलिड वैरायटी है।
हाँ। सॉलिड वैरायटी है ये।
हाँ इसमें
इसमें कोई क्रोजन वगैरह इस तरह कोई साल्ट आया क्या आपके नहीं है?
नहीं वो इन्होंने कही थी बाहर की, वो नहीं चली है।
नहीं वो मैंने बाहर की वाई को डाली थी इसमें।
अच्छा अच्छा।
हाँ वो नहीं चली है इस साल वो बाहर की।
हाँ नहीं आई थी वो। वो डेमो में ही लगा था मेरा इस खेत में वो।
हाँ वो, वो फटेरा वाला साल्ट है उसमें। हाँ
डेमो वाले आए थे
बेस्ट रिज़ल्ट रहा।
हाँ तो मतलब आपकी बात ठीक है सोमिंद्र भाई, सब किसानों को भाई थोड़ा थोड़ा लगा के देखना चाहिए, क्योंकि उसमें ना कोई बीज कहीं सूट हो रहा, कोई बीज कहीं सूट हो रहा, किसी के में कहीं पैंतीस चल रहा, किसी में कहीं तेईस बहुत शानदार खड़ा, और हमने तो चौदह दोस्त से जहाँ कहीं भी देखा ठीक ठाक खड़ा।
हैं? हाँ रिज़ल्ट अच्छा है। हाँ थोड़ा थोड़ा। जी जी। हम्म, जी।
जैसे भाई छोटा बोना बता मैं ऐसा ना बोना है नहीं हो बिल्कुल भी, हाइट ठीक ठाक ले।
हमारी तो ज़मीन ही बहुत वो है थकीली ज़मीन है बिल्कुल ही है।
हाँ जैसे हाँ बिल्कुल आपको तो कोरा रेत है देखो जरा।
हाँ कोरा रेत है
बूढ़ लेते जी।
हाँ बिल्कुल जरा कोरा रेत है बिल्कुल देखो।
बिल्कुल रेत है ये।
तो देख लो भैया, अब सोवित अपना सोविंदर भाई ने चौदह दो सौ एक के बारे में सारी जानकारी बिल्कुल खुल खुल के बात सारी बता दी। भाई ने ये भी बता दिया बीज में किस कैसे जा रहा है, मील के थ्रू जा रहा है, सारी बात बिल्कुल एकदम खोल के समझा दी अच्छे से। तो इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए भाई का बहुत बहुत धन्यवाद। और किसान वो दर्शकों दर्शकों से निवेदन है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। नमस्कार जी।
बस।